नमस्कार दोस्तों में विने सिंग एक वार फिर स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चनल मनी मिटर्स में आज के इस वीडियो में आपको बोनस शेयर और इस्प्रिट शेयर क्या होता है और इसके वारे में अंतर बताऊंगा दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सबी दोस्तों से मेरा required यब आपने विताकरे सब्सक्राइब क्या सबस्क्राइब कर Tat के ब्ल這樣子 दवन ना भूले तो इस तरीके से वो डिविडेंट ना करके बोनस शेयर देती है इस बोनस शेयर में कभी-कभी ऐसा भी होता है कि उनके पास लिक्विड होता भी है पर बोनस शेयर इस वज़े से और देती है कि उनका जो टैक्स है वो टैक्स बच जाए तो टैक्स को बचाने के लिए देती ह उनके पास जो extra money होती है लेक्विड होती है उसको वो यूज कर लेते हैं तो जब कोई bonus देता है तो इसका मिलब यह है कि कंपणी यह कामकार्च अच्छा चल रहा है कि अभी कि बोनस के बारे में मैंने आपको बताया अब बोनस में क्यों उश्यू होता है Actually bonus जो है वो company का जो equity होते है वो ये सोचते के देते है कि हमारे पास जो extra पैसा बचा हुआ है उसको हम अपने share धारकों को दे दे जिससे कि उनके share की संख्या बढ़ जाए market में और वो इसलिए bonus विसु करती है इसी का share मुलटा buyback होता है buyback में shares की संख्या कम करने के लिए company अपने reserve का use करती है और यहाँ वो अपने reserve का use company पैसे अपने shares को बढ़ाने के लिए करती है बोनस share देने में कोई भी किसी भी थरीके से company की value में कोई परिवर्टन नहीं होता है तो इसलिए bonus एक बहुत अच्छा तरीका है और इसमें जो company के उपर जो tax government ने लगाया था अभी उसको आटा लिया है उस tax से बचने के लिए भी company बोनस दे देती थी अभी अगर हम bonus की बात करें तो bonus में क्या क्या चीज़े होती है bonus में actually इंडिया के अंदर में होता क्या है कि T plus 2 का system है मतलब ही होता है जैसे आज कोई इन्होंने bonus दिया है तो आज के बाद आज से दो दिन बाद उस bonus को सका settlement होता है और उस bonus को settlement करने के लिए जो ISIN में हर bonus का एक registration number होता है एक number अवंटेट होता है वो जब हो जाता है तो उसके 10 से 15 दिन बाद bonus share दारक के खाते में आ जाता है तो bonus का इंडिया के अंदर में यही तरीका है और इस bonus को देखने के लिए एक record date होती है और एक bonus date होती है तो bonus date से पहले पहले आपके पास वो share होना चाहिए और record date तक उस share को आपको रखना है मतलब यह है कि 27 तारिक को अगर आपको bonus date है तो 27 से पहले यानि 26 तारिक को आपके पास वो share होना चाहिए और अगर 30 तारिक उसकी record date है तो 30 तारिक तक आपको तीन दिन आपको उसको अपने portfolio में share को रखना है तब ही जाकर आप bonus share के लिए eligible होंगे अब यह record date क्या होती है record date एक cut off date है जिस date को आपके पास वो share होना जरूरी है जैसे की बने पहली बताया कि bonus date और record date दो होती है तो बोनस date यानि की जो company को एक announcement करती है तो announcement बहुत पहले भी कर सकती है हो सकता है दू महीने पहले भी कर दे, एक महीने पहले कर दे तो वह उस date को बताती है कि हम अपने अगले महीने bonus देने वाले है तो एक date declare करती है कि bonus date हम मालो एक तारीक को हमने bonus date किया तो bonus date के बाद एक record date होती है मतलब bonus date से पहले और record date के तक अगर आपके पास share है तो आप bonus के अगदर होते हैं तो यह होती है record date आशा करता आपको समझ में आ गया होगा अभी next जो अगर बात हम करें कि split stock क्या होता है तो split stock same bonus की तरह होता है पर उसमें बहुती minor अंतर होता है bonus में कोई company होती है वो एक के बदले में दो share देती है तो एक share के बदले में दो share वो कर देती है split में भी same होता है एक के बदले में दो पर face value का इधर कहानी पूरी बच जाती है face value जो split share होता है उसमें face value कम हो जाती है और जो bonus share है उसमें company की face value में कोई भी अंतर नहीं आता है अभी आपको next जो इसका मैं फूरा finally बताऊंगा अभी आरती इंडस्टीज ने अभी हाल ही में एक अपना bonus issue किया है इसका प्राइज लगबग 1600 रुपए चल रहा है तो इन्हों ने एक आपको bonus share एक के उपर एक दिया है मतलब 1600 का share अभी इसकी जो record bonus rate 27 तारिक है bonus rate 27 तारिक को और इसकी record rate 30 है तो 27 तारिक को आपके पास दो share हो जाएंगे और उन दो share की कीमत 8 800 रुपए हो जाएगी और इसकी face value जो 10 रुपए है वो बिल्कुल भी बदलेगी नहीं आपको समझना चाहिए कि bonus share में company की face value नहीं बदलती है और आपको जितने भी bonus issue होता है एक share के उपर उस हिसाब से आपका जो उसको डिवाइडेशन के बाद आपका निकल जाता है वन इसकल टू वन का अगर है तो एक का डिवाइड हो जाता है एक हाफ हो जाता है तो 1600 का जैसे आदा 800 रुपए अब इस 800 रुपए के उपर आपको फाइदा क्या आता है bonus में नहीं की है नेक्स्ट में अगर कोई जो डिवडेंट करती है कंपनी माली जी कंपनी अगर डिवडेंट इसके उपर 200 परसंट डिवडेंट के उपर होता है मतलब कि 20 रुपए डिवडेंट आपको मिलेगा तो आपके पास डबल हो गया ढ़िया ना होने से जब आपको डिवडेंट कंपनी पे आउट करती है उस त्याई पे सैयर्ग वालेगों फाइदा होता है अब हम आपको बात करते हैं, इस प्रपेच में भी है है अभी एजडिया इस अब ऐप्पनें बेहरे इस ऐसी यहीं क्यों करती है split भी करती है तो उनका ये reason होता है कि उनके share की value बहुत ज्यादा हो चुकी है जैसे कि आपको पता है कि company के share की value लगबग 200 रुपे हो चुकी थी तो इन्होंने अपना split किया है तो split के बाद इसकी value 1100 रुपे हो गई एक share की और इसमें split में आपको 2 share मिले एक के बदले में बट इसमें जो face value है वो भी 2 रुपे की जो थी वो एक रुपे हो गई है तो इसमें जब dividend payout होगा तो आपको कोई भी अंतर नहीं आएगा जो आपको dividend 2200 रुपे मिलता वही dividend आपको अभी 2 share मिलने के बाद मिलेगा तो इसमें लिए जो split share है उसमें face value कम होनी के वजए से dividend payout करते टाइम कमपनी को कोई भी दिक्कत नहीं होती है पर अमूमन ये देखा गया है कि split होने के बाद share के price rate भागते है क्योंकि वो affordable हो जाती है और ये जो company जिसको आप 2200 रुपे में एक share नहीं खरीच सकते थे अब 1100 रुपे में एक share खरीच सकते हो तो इसलिए company जो है affordable हो जाती है लोग पैसा लगाने लगते हैं तो ये पूरा तरीका आपको मैंने बताया इस वीडियो में कि bonus share में क्या अंतर है और bonus share और split share से निवेशकों का क्या फायदा होता है तो उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद दया होगा और आप bonus और split share के बारे में अच्छी तरीक से जान गयोंगे फिर अगर आपके मन में कोई विचार है कोई कमेंट अगर आपको करना है तो बताइए मैं आपको उस कमेंट का बिल्कुल जवाब दूँगा वीडियो को अंतक देखने के लिए धन्यवाद और इस वीडियो को आप प्लीज लाइक शियर और सब्सक्राइब पक्का इसी रोड के साथ इस वीडियो करते वाइंड अप थैंक्स